हेलो दोस्तों, welcome back. तो आज हम love To Hate You का एपिसोड टू देखेंगे। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आपने एपिसोड वन नहीं देखा है तो उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि जी हाई कांगो से माफ़ी मांगती है। कांगो पूछता है, डायरेक्टर और क्रू मेंबर का क्या होगा, उनसे भी ऐसे ही माफ़ी मांगोगी जैसे तुमने मुझसे मांगी? जी हाई वहाँ से बाहर आकर अपने बॉस से कांगो की बुराई करती है और दोनों बहुत गुस्सा होते हैं। जी हाई के जाने के बाद कांगो वॉनजोन से पूछता है, आखिर उसने ऐसा क्या किया जो जी हाई माफ़ी मांगने लगी। वॉनजोन कहता है, उसने गिलमो से बात की और उन्हें धमकी दिलवाई कि प्रोडक्शन कंपनी उन पर केस कर सकती है और वो मान गई। अब क्योंकि मामला निपट चुका था, वॉनजोन कांगो पर अपना गुस्सा निकालता है कि क्या सोचेंगे गिलमू वाले, बड़े दिल वाला नाम कांगो असलियत में बड़ा ही कमीना आदमी है। जिस पर कांगो कहता है क्यों ना वो उन लोगों को लंच करा दे। सीन शिफ्ट होता है और हमें लास्ट एपिसोड्स के सीन्स दिखते हैं जब मिरान गिलमू लॉ कॉरपोरेशन में इंटरव्यू के लिए आई थी। वो देखती है कि इस फर्म में वो अकेली फीमेल होगी क्योंकि गिलमू फीमेल लॉयर्स हायर नहीं करते, पर वो डेस्परेट है इसीलिए वो इंटरव्यू के लिए आई है। फिर वहाँ मिस चॉय आ जाती हैं और थोड़ी देर बाद वॉनजॉन और कांगहो भी आते हैं। मिरान को कांगहो की कई बात याद आती है और वो कांगहो को पैर फंसाकर गिरा देती है। कांगो वॉनजॉन से पूछता है, अब मैं क्या करूं? वॉनजॉन कहता है हंसो, और खुद भी हंसने लगता है। अंदर जाकर वॉनजॉन एम्बेरस्ड हो जाता है और कहता है, अच्छा मजाक बना लिया है तुमने। कांगो कहता है कि उसे किसी ने गिराया है, हम सीसीटीवी पर चेक कर सकते हैं। वॉनजॉन कहता है फिर सीसीटीवी वाले स्टाफ भी तुम पर हंसेंगे और अब इस बात को भूल जाओ। सीन शिफ्ट होता है और मिरान इंटरव्यू के लिए अंदर आती है। मिस चॉय पूछती है, क्या तुमने कभी डिवोर्स केसेस लड़े हैं? और बहुत से इनफॉर्मल क्वेश्चंस पूछती हैं, क्या तुम्हारा बॉयफ्रेंड है? तुमने कितने लड़कों को डेट किया है? मिरान बताती है उसने पंद्रह लड़कों को डेट किया है, उसे अलग-अलग लड़कों का डेटा कलेक्ट करना पसंद है। फिर मिस चॉय बोलती है, तुम हमें अपना स्पेशल टैलेंट क्यों नहीं दिखाती? मिरान अपने पिछले इंटरव्यूज़ के बारे में सोचती है जब उसने अपनी फाइटिंग स्किल्स दिखाई थी और उसे अच्छे नंबर नहीं मिले थे, तो वो इस बार कुछ अलग करने का सोचती है और बोलती है कि उसके पास एक टैलेंट है और इसे कहते हैं आप इतना बोर हो जाएंगे कि आप मुझे मारना चाहेंगी, और अजीब तरीके से डांस करने लगती है और बेसुरी आवाज़ में गाना गाती है कि मिस चॉय भी इरिटेटेड होकर खड़ी हो जाती हैं। बाहर कांगो एम्प्लॉयज़ के साथ पिक क्लिक करवा रहा था और वहाँ के सारे मेल एम्प्लॉयज़ उसे घूर रहे थे। वहाँ मिरान का एक्स बॉयफ्रेंड जीहू भी था।
सीन शिफ्ट होता है और एक स्टाफ वॉनजॉन से बात कर रहा था। तभी वहाँ मिस चोई भी आ जाती हैं और बताती हैं कि वो अपने लिए फीमेल लॉयर ढूंढ रही हैं। यहाँ मीहो लिफ्ट का वेट कर रही थी। कांगो मीहो को देखता है और उसके पास जाता है और लंगड़ाने की एक्टिंग करता है और पूछता है, तुम यहाँ काम करती हो? मिरान कहती है, मैं बस यहाँ इंटरव्यू के लिए आई थी। फिर कांगो कहता है, मैं बिल्कुल ठीक नहीं था, बस ठीक होने की एक्टिंग कर रहा था, मुझे डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा, शायद फ्रैक्चर है। मिरान उसे पैर मूव कराती है और वो आसानी से पैर मूव कर लेता है। मिरान कहती है, फ्रैक्चर तो नहीं लगता, मोच आई होगी। फिर कांगो पूछता है, क्या तुमने मुझे गिरते हुए रिकॉर्ड किया था? मिरान कहती है, नहीं, तुमने मुझे क्या समझा है, और उसे अपना मोबाइल चेक करने को देती है। तभी लिफ्ट आ जाती है और वो वहाँ से चली जाती है। कांगो कहता है, उसने रिकॉर्ड तो नहीं किया पर गिराया ज़रूर था। फिर वहाँ वॉनजॉन और मिस चॉय भी आ जाते हैं। मिस चॉय कहती है, हमारी एजेंसी एक है पर फिर भी हम सिर्फ अवार्ड शो या लॉ फर्म में ही मिलते हैं। फिर मिस चॉय के कहने पर तीनों एक साथ बैठते हैं। थोड़ी ही देर में मिस चॉय और कांगो बहस करने लगते हैं। फिर मिस चॉय अपने अवार्ड जीतने की खुशी में पार्टी रखने को बोलती है। वॉनजॉन कहता है कि हमारा स्टाफ काफ़ी बिजी है, क्यों ना कांगो और मिस चॉय एक ही साथ पार्टी दे दे। कांगो मना कर देता है और मिस चॉय के साथ बहस करने लगता है। वॉनजॉन को बहुत गुस्सा आता है और वो बोलता है, ठीक है, पर कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म होने के बाद दोनों में से कोई एक अलग एजेंसी में चले जाना या दोनों ही चले जाना, और गुस्से में वहाँ से चला जाता है। वॉनजॉन का गुस्सा देखते हुए कांगो और मिस चोई एक साथ पार्टी देने को मान जाते हैं। वापस जाते हुए कांगो को किसी का मैसेज आता है। वो वॉनजॉन से पूछता है, जूनी आएगा ना? वॉनजॉन पूछता है, लिटिल प्रिंसेस को उसका ऑटोग्राफ चाहिए था क्या? और बोलता है, लिटिल प्रिंसेस के साथ जितनी सॉफ्टली बातें करते हो, अगर बाकी लड़कियों से भी वैसा ही करो तो मुझे इतनी मुश्किल ना हो। सीन शिफ्ट होता है। मिरान एक्सरसाइज कर रही थी और नायून को रेंट की फ़िक्र ना करने को कहती है। तभी उसे कॉल आता है कि जॉब मिल गई है। दोनों बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं और बाहर पार्टी करने जाते हैं। अगले दिन मिरान अपने ऑफिस जाती है और खुश होती है कि इतने लड़कों में उसे चुना गया है और कॉन्ट्रैक्ट साइन कर देती है। प्रेसिडेंट बताता है कि हमारे मेन क्लाइंट्स सेलिब्रिटीज़ हैं और उनका मूड चेंज होते रहता है, उन्हें खुश रखने के लिए जैसा वो कहते हैं वैसा ही करो, और सबसे बुरी तो मिस जॉय है और आज से वो तुम्हारी जिम्मेदारी है। फिर वो मिरान को सबसे इंट्रोड्यूस कराता है और जिनसू मिरान को देखकर काफ़ी शॉक्ड था। फिर जिनसू ही उसे ऑफिस दिखाने के लिए ले जाने को कहता है और जिनसू उसे पूरा ऑफिस में घुमाता है। मिरान बहुत खुश थी। फिर कॉफ़ी पीते हुए वो जिनसू से कहती है, तुम्हारी लाइफ में वापस आने के लिए सॉरी, मैं तुम्हें बिल्कुल भी परेशान नहीं करूँगी। अगले सीन में जी हाई सभी से झुकते हुए माफ़ी मांगती है और फिर कांगो के साथ किसिंग सीन शूट करती है।
जो कि बहुत ही स्टीमी और रोमांटिक लग रहा था। उधर के स्टाफ्स और डायरेक्टर्स ये सीन देखकर हमारी तरह ही खुश हो रहे थे। फिर जीहू जाते हुए देखती है कि कांगहो किसके बाद ब्रश कर रहा था और उसे बहुत ही ज़्यादा घिन आ रही थी। वो बहुत ज़्यादा चिढ़ जाती है। स्टाफ कहती है हो सकता है उसका पेट खराब हो गया हो। जीहाई कहती है वो गे है, इसीलिए उसके बारे में आज तक अफवाह नहीं फैली, क्या हो अगर लोगों को पता चल जाए। अगले सीन में कंपनी के सारे लोग पार्टी में जाने के लिए एक्साइटेड थे और कार में बियर पीते हुए डांस कर रहे थे। मिरान अपने आप को कमज़ोर नहीं दिखाना चाह रही थी, इसीलिए वो भी उनके साथ इन्वॉल्व हो जाती है। प्रेसिडेंट बताता है कि उनके क्लाइंट्स उनके साथ सब कुछ शेयर करते हैं और वो ऑकवर्ड फील करते हैं, इसीलिए कभी-कभी हम उनके सामने अपना मजाक बना लेते हैं ताकि वो अनकंफर्टेबल ना हो। पार्टी में सब फ़नी कॉस्ट्यूम पहन के डांस कर रहे थे। मिरान मिस चॉय से मिलती है। वॉनजॉन पहचान जाता है कि ये वही लड़की है जो कांगहो को गिरते हुए देखी थी। इस बीच डांस करते हुए जिनसू की पैंट फट जाती है। फिर मिरान को भी डांस के लिए बुलाया जाता है। यहाँ वॉनजॉन बाहर खड़े टेंशन में था। उतने में वहाँ कांगहो आ जाता है और वॉनजॉन कहता है कि अंदर कोई है जिसने तुम्हें गिरते हुए देखा है। वो शर्मिंदा है। मिरान कॉस्ट्यूम पहन के डांस कर रही थी। कांगो अंदर आता है और मिरान कांगो के पास डांस करती है। पार्टी आगे बढ़ती है और मिस चोई गाना गाती है। वो जूनी को भी गाने के लिए बुलाती है, पर कांगो बहाने से उसे बाहर ले जाता है। जिनसू नशे में मिरान से बकवास कर रहा था। वो उसे खींचकर बाहर लाती है और इन दोनों को आते हुए कांगो देख लेता है। मिरान जिनसू को मारती है और कहती है अब वो सिर्फ कलीग्स हैं और एक किक मारकर उसे बाथरूम में गिरा देती है। अब पार्टी ख़त्म हो चुकी थी, सब घर जाने लगे थे। मिरान मिस चोई से बातें कर रही थी। मिस चोई कहती है मैंने तुम्हें ये नौकरी दिलाई है, मैंने कहा कि मुझे फ़ीमेल लॉयर चाहिए तो तुम्हें मुझे अच्छे से बिहेव करना चाहिए। मिरान अपसेट हो जाती है और बहाना बनाकर बाथरूम चली जाती है और सोचती है मैं इतनी खुश थी कि उन सब लड़कों में मुझे चुना गया। वो बाहर आते हुए कांगो से टकरा जाती है। कांगो पूछता है कहीं तुम मेरा वेट तो नहीं कर रही थी? मिरान कहती है नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। कांगो कहता है मेरे नज़रिए से जब तुम गाना गा रही थी तो मुझे ऐसा ही लग रहा था, और कहता है कि मैं ऐसी लड़की को कैसे भूल सकता हूँ जो मुझे टांग अड़ाकर गिराई थी। मिरान कहती है कि उसने गलत टाइम पर पैर स्ट्रेच कर लिए थे। कांगो कहता है कि मेरे सामने झूठ नहीं चलेगा और वो सीसीटीवी फुटेज चेक करेगा, जिसके बाद मिरान सोचती है कि वो वीआईपी क्लाइंट को नाराज़ नहीं कर सकती और कहती है, I am sorry, मैं तुम्हारी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ और मैं बस तुम्हें टच करना चाहती थी। फिर कांगो वहाँ से चला जाता है। मिरान और भी फ्रस्ट्रेटेड हो जाती है। वो बाहर आकर देखती है तो उसे कोई भी नहीं दिखता, बस एक कार सामने खड़ी हुई थी। वो उसमें जाकर बैठ जाती है और काफ़ी थकी हुई थी तो वो उसमें सो भी जाती है। नींद खुलने पर उसे कांगो की आवाज़ सुनाई देती है और उसे पता चलता है कि वो गलती से कांगो की कार में बैठ गई है और कांगो मिरान की ही बात कर रहा था। फिर वो कहता है, मुझे लड़कियां पसंद नहीं हैं। थोड़ी देर बाद कार रुकती है और कांगो जीयू नाम की लड़की से मिलता है। मिरान मौके का फ़ायदा उठाकर वहाँ कार से निकल जाती है और कांगो को लड़की के साथ अंदर जाते हुए देखती है। मिरान को कांगो की बात याद आती है और वो पत्थर फेंककर सीसीटीवी कैमरा तोड़ देती है, जिससे बजर बजने लगता है। कांगू और जीयू बाहर आते हैं और जो कुछ भी हुआ उसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए पुलिस बुलाते हैं। मिरान थोड़ी डर जाती है और सोचती है, ये कोई अंडरकवर ऑफिसर है क्या? तो इसी के साथ एपिसोड टू होता है ख़त्म। मिलते हैं अगले एपिसोड में, पर प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।